लेखपाल भर्ती परीक्षा प्रदेश में बहुत बड़ा परीक्षार्थी वर्ग इस परीक्षा की तैयारी से जुड़ा हुआ है। इसके लाखों सदस्य हमारे ऑनलाइन इंस्टीट्यूट से जुड़े हुए हैं और हजारों की संख्या में सदस्य हमारे ऑनलाइन बैचेस से जुड़े हुए हैं। इस परीक्षा के बारे में जब भी कोई खबर आती है तो हलचल होती है। हमारी भी जिम्मेदारी है कि इतने बड़ी संख्या में जब लोग हमसे जुड़े हुए हैं तो हम खबरों की सत्यता को आपके सामने स्पष्ट करें। इसी क्रम में आज मैं आपके सामने हूं। इस परीक्षा के बारे में कल से लेकर आज तक की यदि सभी खबरों को देखा जाए तो यूपी ट्रिपल एससी के माध्यम से भी खबरें मिली, राजस्व परिषद के माध्यम से भी खबरें मिली और इन खबरों को कल और आज के समाचार पत्रों ने भी प्रमुखता से छापा। मैं किसी पेपर की कटिंग आज नहीं लगाऊंगा, बाकी मैं स्पष्ट आपको कुछ जानकारियां देने वाला हूं। आज की संक्षिप्त चर्चा के चार बिंदु हैं और ये चार बिंदु आपके सभी प्रश्नों का जवाब दे देंगे और पेपर और अखबारों में जो खबर छपी है, वेबसाइट पर जो खबर छपी है, उनकी सत्यता को भी स्पष्ट कर देंगे। वो चार बिंदु आपको पीछे दिख रहे हैं। पेपर की खबर की वास्तविकता क्या है, क्या आने आने ही वाली है लेखपाल की भर्ती, कब हो सकती है आपकी परीक्षा और आपकी आगे की तैयारी क्या होनी चाहिए। इन चार बिंदुओं पर हम बात करेंगे। जैसे ही किसी परीक्षा का नोटिफिकेशन या पेपर की खबर आती है, चूंकि इतना बड़ा परीक्षार्थी वर्ग जुड़ा हुआ है कि तुरंत प्रवेश के लिए आप लोग फोन करने लगते हैं, बैचेज के बारे में जानना चाहते हैं। तो एक मिनट में इन सारी बातों का जवाब देता हूं। मैं आपको एक चीज बता दूं, बेस्ट एजुकेटर्स के साथ हमारे संस्थान में पहले से ही लेखपाल का टारगेट बैच संचालित हो रहा है। जैसे ही अखबारों में खबर मिली, चूंकि इस परीक्षा के फॉर्म एक बार भरने प्रारंभ हो चुके थे, तब से परीक्षार्थी पूरी तरीके से लेखपाल की परीक्षा में जुटे हुए हैं और जो गंभीर परीक्षार्थी हैं वो खूब अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। लगभग सात से आठ हजार बच्चे हमारे ही ऑनलाइन बैच से जुड़े हुए हैं। लगभग एक, एक महीने पहले हम लोग इस बैच को लाए थे और धीरे धीरे हमने इस बैच को पढ़ाना शुरू किया। डेली पांच घंटे की क्लासेज है, वीडियो क्लासेज इस ऑनलाइन बैच में, पीडीएफ नोट्स हैं, हैंड रिटन नोट्स हैं, प्रैक्टिस सेट है, टेस्ट सीरीज है, डाउट क्लासेज है और ग्रामीण विकास का जो सेक्शन है इस बैच में मैं स्वयं ही आपको पूरा करा रहा हूं। बहुत सारी Demo Classes हमारे टीचर्स की, मेरी, सबको आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं कि हम लोग किस तरीके से बैच पे आपके साथ मेहनत कर रहे हैं और जो बैच के सदस्य हैं उन्होंने नीचे आपको फीडबैक्स भी दिए होंगे जिससे आप अपना निर्णय ले सकें। तो आपकी जो क्वेरीज आई, आपने जो हमसे पूछा कि सर लेखपाल की वैकेंसी आने वाली है, क्या कोई नया बैच है, तो मैं आपसे कह दूं, देखिए हम लोग बहुत मेहनत और जी जान से इस बैच को पढ़ा रहे हैं। ये बैच भी अभी पुराना नहीं, इसलिए आपको नए बैच की जरूरत नहीं है। इस बैच में एक जबरदस्त कंपटीशन का माहौल है, डिसिप्लिन है, इस बैच के सदस्य बहुत अनुशासित है। आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। पहले दिन से ही आपको फर्स्ट डे के लेक्चर से आपको लेक्चर क्लासेस प्रोवाइड की जाएंगी, सारा मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा, आप उसी सीक्वेंस में अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं, कहीं दिक्कत नहीं होगी। जहां दिक्कत है वहां पर हम लोग आपकी लाइव क्लासेस लेंगे, डाउट क्लासेस लेंगे, प्रैक्टिस सेशंस आपके लेंगे, सारे नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, तो आप तुरंत अपनी तैयारी को प्रारंभ कर सकते हैं।
आप सभी लोगों की जो कल परसों में क्वेरीज आई उनको देखते हुए इस बैच में एडमिशन प्रारंभ किया गया है कुछ दिन के लिए। तो आप कैसे प्रवेश ले सकते हैं, ये संस्थान का Whatsapp नंबर है और इस Whatsapp नंबर पर आप एंट्री लेखपाल लिखकर भेज दीजिए। आप जैसी एंट्री लेखपाल लेखपाल लिख के Whatsapp करेंगे, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी या नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर चल रहा है इन नंबर्स पर कॉल करके भी आप प्रवेश को ले सकते हैं। मैं इतना बता दूं, आप डेमो देखिए, ये बेस्ट कोर्स है लेखपाल का। जितने भी जो है संस्थान चला रहे हैं ऑनलाइन, उनमें से आप देखेंगे कि उत्तर भारत की सर्वश्रेष्ठ टीम के साथ, बेस्ट एजुकेटर्स के साथ आप लेखपाल की तैयारी करने जा रहे हैं। आप नीचे के डेमो को अगर देख लें तो आपको स्वयं ही ये महसूस हो जाएगा कि कितनी अच्छी और गुणवत्तापूर्ण अध्ययन सामग्री हम आपको प्रोवाइड करते हैं और कितनी मेहनत से हम आपको क्लासेस प्रोवाइड करते हैं। तो आप सभी लोग जुड़िए, जो भी लोग हैं आप आराम से आइए, आपको बिल्कुल भी इस बैच में दिक्कत महसूस नहीं होगी। मैं स्वयं इस जिम्मेदारी के साथ खड़ा हूं, जहां पर ग्रामीण विकास, करंट अफेयर्स, यूपी स्पेशल, ये सारे मेरे हिस्से हैं। लगभग लगभग 40 नंबर का सेगमेंट मैं स्वयं आपको कवर करा रहा हूं। आइए अब इन पॉइंट्स के बारे में एक संक्षिप्त चर्चा करते हैं जो आपके लिए बहुत जरूरी है और आपको आपके अध्ययन के प्रति फोकस्ड करेंगे। आपको अपने सभी प्रश्नों के उत्तर इस चर्चा में मिल जाएंगे। एक एक करके प्रारंभ करते हैं। पेपर में आपने देखा कि खबर छपी है 8000 पदों की। ये 8000 पदों की खबर कितनी सही है, तो मैं आपको बता दूं कि कुल जो सृजित पद हैं लेखपाल के पूरे प्रदेश में वो 30,837 हैं, जिसमें से 8000 पद रिक्त हैं। ये पद बढ़ भी सकते हैं। यूपी ट्रिपल एससी द्वारा राजस्व परिषद से अधियाचन मांगा गया है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एससी ने लिखा हुआ है कि हमें आदेश प्राप्त हुआ है, कार्यालय से आदेश प्राप्त हुआ है कि हम जल्द ही इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया को खत्म करें, भर्ती प्रक्रिया को पूरी करें। तो 2017 से लेके जून 2020 तक के जितने भी पद आपके रिक्त हैं वो 8000 प्लस हैं और भर्ती प्रक्रिया बहुत तेजी से प्रारंभ होने वाली है और इनका अधियाचन मांगा गया है। अब आप में से कुछ लोग ये मत कहिएगा कि सर आप तो हर बार कहते हैं। देखिए, हम अंतर्यामी नहीं है, जो खबरें हैं एक बार फॉर्म आ चुका है, हम लोग भी यूपी ट्रिपल एससी में पता करते हैं और वहां से पता करने पे क्लियर हुआ है कि हाँ, इस भर्ती प्रक्रिया को हम शुरू प्रारंभ करने जा रहे हैं और हमें आदेश प्राप्त हुआ है कि मार्च तक हमें इस भर्ती प्रक्रिया को पूर्ण करना है। तो ये भर्ती प्रक्रिया बहुत तेजी से प्रारंभ होने चल रही है। विश्वास मानिए जल्द ही इसका फॉर्म आपके बीच होगा। कुछ लोग जैसे लिखते हैं कि सर आप तो पिछली बार, तो पिछली बार हम, हम यूपी ट्रिपल एससी में नहीं है, बल्कि जो खबरें हमें अपने हमारे विश्वसनीय लोगों से मिलती हैं, सूत्रों से मिलती है, वो हम आपके सामने रखते हैं और हम स्पष्ट रूप से कह रहे हैं कि बहुत ही जल्दी ये भर्ती प्रक्रिया आपके सामने होगी। दूसरी बात, क्या आने वाली है लेखपाल भर्ती? बिल्कुल आने वाली है लेखपाल भर्ती, आप एश्योर रहें। और लेखपाल भर्ती आने के बाद आप इसकी तैयारी नहीं कर पाएंगे। जो अच्छे छात्र होते हैं, जो अच्छे सदस्य होते हैं, वो सभी लोग फॉर्म आने से पहले ही अपनी तैयारी पूरी कर लेते हैं, क्योंकि फॉर्म आने के बाद कभी भी तैयारी नहीं की जाती, तैयारी करने के बाद फॉर्म भरा जाता है। तो लेखपाल भर्ती आएगी, आप अपनी तैयारी को फोकस्ड रहिए, आप अपनी तैयारी को पूरा करिए, जिससे इस बार यह मौका आपके हाथ से जाने ना पाए, क्योंकि कीमती समय है और कीमती समय का दुरुपयोग ना करिए। तीसरी बात, कब हो सकती है आपकी परीक्षा? कमीशन से जो खबरें मिली हैं उस हिसाब से जो तैयारी है, अक्टूबर के लास्ट वीक में या नवंबर के फर्स्ट वीक में आपकी ये परीक्षा ली जा सकती है। इसका मतलब जुलाई निकल गया, आपके पास अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, लगभग लगभग नब्बे दिन आपको इस परीक्षा की तैयारी के लिए चाहिए और इतना ही समय आपके पास बचा है, इसलिए समय बिल्कुल जाया ना करें। और आयोग इसी इसी तारीखों में परीक्षा कराने पर अक्टूबर के लास्ट वीक या नवंबर के फर्स्ट वीक में अपनी योजना बना रहा है। जल्द ही उसका ड्राफ्ट मैं तरीके तारीख के आपके सामने होगा। आपकी आगे की तैयारी क्या होनी चाहिए? मैंने आपसे पहले ही कहा कि फॉर्म भरने के बाद कभी भी तैयारी नहीं की जा सकती। अगर आपको लेखपाल बनना है तो आपका एक एक मिनट कीमती है। मैंने आपको बताया, या तो आप स्वयं से तैयारी कर लें, इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया हुआ कि अगर आप घर बैठ में तैयारी करना चाहते हैं तो कैसे करें, या आप हमारे साथ जुड़ जाइए, targetwithalok online institute के साथ जुड़ जाइए। तो मैंने आपको ये भी बताया कि बैच संचालित हो रहा है, बहुत शानदार बेस्ट कोर्स है, आप डेमो नीचे देख सकते हैं, फीडबैक से नीचे दे सकते हैं। प्रवेश प्रारंभ किया गया है आप लोगों की बहुत मांग पर। ये Whatsapp नंबर है और नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर चल रहा है उन नंबर्स पर भी आप कॉल करके प्रवेश को सुनिश्चित लेखपाल में करा सकते हैं। तो मैंने इस पर जो है एक संक्षिप्त चर्चा की आप लोगों के लिए, और फोकस्ड रहिए, आप मेहनत करते रहिए, क्योंकि मैं पहले भी कहा हूं कि जो है सफलता किसी तस्तरी में रख के नहीं आएगी, उस तस्तरी का निर्माण आपको खुद करना पड़ेगा। तो आप एक एकाग्र होकर अच्छी दिशा में मेहनत करिए। Target with Alok online institute प्रतिबद्ध है और बहुत जबरदस्त बैच इसके लिए चल रहा है। आप लोग आइए, अपनी सफलता को सुनिश्चित करिए। जो सदस्य पूरे उत्तर प्रदेश में घर बैठ के तैयारी कर रहे हैं उन सभी को अनंत और आकाश भर शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।